हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 17 जनवरी से लेकर 23 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं six of wands and emotional withdrawal. और देखिए सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं सक्सेस की बात करता है, विक्ट्री की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, तो उसी से ही रिलेटेड एक पॉजिटिव आउटकम, एक पॉजिटिव रिजल्ट मिल रहा है। या फिर इस वीक जो भी आप कर रहे हैं अगेन उसी में ही एक सक्सेस आपके लिए रहती हुई दिख रही है। लेकिन देखिए सरफेस लेवल पे सक्सेस, विक्ट्री मिलने के बावजूद भी कहीं मन ही मन आप हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस कर रहे हैं, कहीं मन ही मन लोगों से, चीज़ों से आप विड्रॉ करना चाह रहे हैं या फिर विड्रॉ कर रहे हैं, आप इमोशनली लो फील करते हुए दिख रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ लियोस तो ज़रूर एक एफ़र्ट करके अपने आप को इन एनर्जीज से बाहर निकालें, क्योंकि देखिए जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं तब हम अपनी सक्सेस को भी अच्छे से नहीं इंजॉय कर पाते हैं। और देखिए फिर से सिक्स ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड को देखें तो जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी तरफ से भी एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और सोशल मीडिया पे हो सकता है कि कुछ लियो ज़्यादा एक्टिव इस वीक रहें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the dreamer and patience. तो देखिए ड्रीमर का कार्ड कहीं जैसे कि नाम कहता है, ख्वाब देखने की बात करता है, विजन क्रिएट करने की बात करता है, और कहीं ये कार्ड फ्रेश बिगनिंग या फिर नई स्टार्ट भी करने की बात करता है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो सबके लिए नई बिगनिंग डिफर कर सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन एक नई बिगनिंग हो रही है और कुछ के लिए हो सकता है कि एक नई बिगनिंग पर्सनल लाइफ से रिलेटेड किसी भी एरिया में आप लाना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड आप ख्वाब देख रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड आप विजन बना रहे हैं। और देखिए हो सकता है कि बहुत सारे लोग किसी भी तरीके का रिस्क इसी ख्वाब को पूरा करने के लिए, लेने के लिए भी रेडी हैं।
तो देखिए, मैंने हमेशा कहा है लियोस कि कैलकुलेटेड रिस्क हमें लेने चाहिए, क्योंकि जब तक हम कैलकुलेटेड रिस्क अपनी लाइफ में नहीं लेते हैं तब तक एक ग्रोथ और प्रोग्रेस भी हम अपनी लाइफ में नहीं ला पाते हैं। लेकिन जब हम इमेच्योर रिस्क लेते हैं या फिर मैं कहूँगी कि अनकैलकुलेटेड रिस्क लेते हैं तो फिर हम बहुत परेशान होते हैं और हम कहीं अपने आप को मुसीबतों में भी डालते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। और देखिए, नीचे कहीं पेशेंस का कार्ड हो सकता है आपको एडवाइस भी दे रहा है कि जो भी आप करें आप ऑफ द ग्राउंड ना हो, आप सब्र रखें, आप थोड़ा सा पेशेंस रखें। और देखिए, यहाँ पे एक चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगी कि जिस भी इंसान को आप ट्रस्ट करते हैं या फिर जो भी आपकी लाइफ में इंसान एक्सपीरियंशियल हैं, आप उनसे ज़रूर डिस्कस करें, आप उनसे ज़रूर बात करें। और ओवरऑल के लिए देखिए, पर्सनल फ्रंट के लिए एनर्जीज काफ़ी अच्छी दिख रही हैं और कहीं ये कार्ड ट्रस्ट भी करने की बात करता है। और देखिए, जब हम ट्रस्ट की बात करते हैं तो ये कार्ड कैलकुलेटेड रिस्क लेने की बात करता है, लेकिन फिर से थोड़ा सा आप ख्याल रखें कि आप you know बिना सोचे समझे रिस्क ना लें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सिंपली लव का कार्ड है। तो देखिए, इस वीक जो भी आप कर रहे हैं आप बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली हर चीज़ को डील करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन राशि का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colours आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।